नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याइना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रोख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और सावन की दूसर सुमवार को कावडी आत्रा के अंतन दिन भारी संख्या में कावडी अपने गंतव्य की और बढ़ रहे हैं वहीं शिवर में कावडीयों के लिए स्वच भोजन नहाने धोने और आराम करने के लिए विशेश प्रबंद किया गया है इस मौके पर साफ सफाई का भी विशेश ज्यान रखा गया है कावडीयों के इस रक्षय के लिए पुक्ता इंतजाम भी किये गया है इसके लिए फायब रिगेट को भी तेनाद किया गया है वहीं पुलिस प्रशासन भी पूल सतर तक से ड्यूटी कर रहा है ताकि कावडीयों की यात्रा मंगलमय और आराम दैख होगा आपको बता दे कि कल सुबहा शिवजी का गंगाजल से जलाविशे किया जाएगा मंदरों में भी इसके लिए पूल तयारी की गई है मंदरों को खूब सजाया गया है हरिद्वा से विशाल कावड लेकर आए बोले के भक्तों ने खुशी जाहिर करते हुए का कि वो ये विशाल कावड हरिद्वार से लेकर आए हैं और अंबाला शहर जा रहे हैं वहीं उन्होंने कहा कि पिष्टे दो साल से कोरोना के चरते वो कावड नहीं ला पाये थे लेकिन अब की बार वो इंतजार कर रहे थे कि कब सावन आये और वो कावड लेकर आए और उन्हें बताया कि उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है वहीं उन्होंने अब की बार अच्छा मौसम होने की भी बात कही अमबाला से हमारे एरिटरिंट जीव राजिंदर भारत दुआज की रिपोर्ट और सब तरह का इसना में बताया है अच्छा में अच्छा लोकल बहुत आते हैं आपर पार जाने वाले बहुत आते हैं आज मैसी हो पत्व जो गैसरी मोदा आएगी तेल मेरा नाम बंटी है हम हर दो बार से कावड लेका है और अमबाला शाहर जा रहे हैं हमारा 20 बंद घ्रूप के दो साल के बाद अब की बार कावड यात्रा की बहुत अच्छा ज़का बलकि याद करें कभी यात्रा गुले की कभ हम आएग हर साल जब यहारी साथवी विशाल क मेरा नाम गुर्पित है जी हम खड़ी दवार से आया है अम्बाला शार जा रहे हैं आज कल सुबह पहुंच जाएंगे हमारे फेस्बूक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना नब भूले